नमस्कार साथियों, मैं Vikky Viren स्वागत करता हूं आपका आज की इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सिक्स Underrated Suspense thriller और मर्डर मिस्ट्री फिल्मों की। दोस्तों, इन सभी फिल्मों में सस्पेंस लास्ट तक बना रहता है। तो मेरे भाई, अगर आप भी सस्पेंस थ्रिलर और मर्डर मिस्ट्री फिल्में देखने का शौक रखते हो तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इनमें से कोई भी फिल्म आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी। जी फाइव ऐप, नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम वीडियो पर ये फिल्में अवेलेबल हैं। फिर भी अगर आपको इन फिल्मों को फ्री में देखना है तो वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आप इन्हें फ्री में कहां से देख सकते हो। और हाँ, एक ज़रूरी बात, अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।
हर कहानी वैसी नहीं होती है जैसे दिखाई देती है।
दोस्तों, इस लिस्ट की छठवीं फिल्म का नाम है Raat baaki hai. राहुल देव, अनूप सोनी, पाउली डैम और दीपनीता शर्मा ने इसमें मुख्य किरदार निभाया था। अतुल सत्य कौशिक के Hindi नाटक बालीगंज 1990 पर यह फिल्म आधारित है। आईएमडीबी ने इसे 5.2 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी है। फिल्म की कहानी राजस्थान की है, जहां एक फेमस एक्ट्रेस वाणी चोपड़ा की सगाई उसके बॉयफ्रेंड कार्तिक के साथ होती है, पर सगाई के तुरंत बाद वाणी का मर्डर हो जाता है और शक की सुई पूरी तरह से कार्तिक पर घूम जाती है। इसी बीच कार्तिक वहां से भाग निकलता है और वह ऐसी हवेली पर जा पहुंचता है जहां उसकी मुलाकात उसकी एक्स गर्लफ्रेंड वासुकी से होती है। क्या वास्तव में कार्तिक ही गुनाहगार है या फिर कोई और? इंस्पेक्टर का रोल प्ले कर रहे राहुल देव इस मर्डर की छानबीन करते हैं। आगे फिल्म में और भी ट्विस्ट और टर्न्स आते हैं। दोस्तों, इस फिल्म को आप जी फाइव ऐप पर देख सकते हो। अगर आपने जी फाइव ऐप का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप इसे हमारे Telegram Channel पर जाकर वहां से भी इसे देख सकते हो। नंबर पांच की फिल्म का नाम चेहरे है। दोस्तों, यह एक mystery thriller फिल्म है जिसके स्टार कास्ट में अमिताभ बच्चन, इमरान हाशमी, रिया चक्रवर्ती और अनु कपूर हैं। 1956 के German novel a dangerous game पर यह फिल्म बेस्ड है। फिल्म में दिल्ली के एक एड एजेंसी के मालिक समीर मेहरा यानी कि इमरान हाशमी खराब मौसम के चलते एक घर में पनाह लेते हैं, जहां उनकी मुलाकात चार बुजुर्गों से होती है। ये सभी इमरान को एक मॉक गेम में शामिल करते हैं और उस पर अपने बॉस की हत्या कर एजेंसी हथियाने का आरोप लगाते हैं। अब इमरान इस चक्रव्यूह से कैसे बाहर निकलते हैं, यह तो आपको फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा। आईएमडीबी ने इसे 6.6 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी है।
I want to find my daughter's killer.
Number चार की film Silence can you hear it है। मनोज वाजपेयी, प्राची देसाई और अर्जुन माथुर ने इसमें मेन रोल प्ले किया है। आईएमडीबी ने इसे 6.7 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी है। बात करें फिल्म की स्टोरी की तो फिल्म के शुरुआत में ही कुछ लड़कों को पहाड़ पर एक लड़की की लाश मिलती है। बाद में पता चलता है कि यह लाश शहर के जस्टिस चौधरी की बेटी पूजा की थी। चूंकि मामला शहर के जस्टिस चौधरी की बेटी का था, इसलिए चौधरी साहब खुद पुलिस कमिश्नर से मिलकर इस हत्या की इन्वेस्टिगेशन एसीपी अविनाश वर्मा यानी कि मनोज वाजपेयी से करवाने को कहते हैं। अब मनोज वाजपेयी किस तरह एक एक क्लू जोड़कर असली अपराधी तक पहुंचते हैं, यह तो आपको फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा। अगर आप मर्डर मिस्ट्री फिल्में देखने का शौक रखते हो तो इसे बिल्कुल भी मिस ना करें।
तो बताओ मैडम, क्यों मर्डर किया आपने अपने पति का?
नंबर तीन की फिल्म Haseen dilruba है। तापसी पन्नू, विक्रांत मैसी और हर्षवर्धन राणे ने इसमें मेन रोल प्ले किया है। आईएमडीबी ने इसे 6.9 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी है। दोस्तों, पागलपन की हद से ना गुजरे तो प्यार कैसा, होश में तो रिश्ते निभाए जाते हैं। इन्हीं लाइनों में इस फिल्म की पूरी कहानी है। फिर भी बात करें फिल्म के कहानी की तो फिल्म की शुरुआत एक ऐसे सीन से होती है जहां एक महिला कुत्तों को खाना खिला रही होती है कि अचानक उसे अपने घर में धमाके की आवाज सुनाई देती है और वह घर के अंदर भागती है। वहां उसे अपने ही पति का हाथ मिलता है। अब इस मामले की जांच के लिए पुलिस इस महिला को ही संदिग्ध मान लेती है। आगे फिल्म में कई ऐसे ट्विस्ट और टर्न्स आते हैं जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। प्यार की तलाश में बनते बिगड़ते रिश्ते, सेक्स और धोखा के बीच जिस तरह इस फिल्म में सस्पेंस और थ्रिल को दिखाया गया है वह काबिले तारीफ है।
खूनी है वो खूनी। He is a bloody murderer.
Number दो की फिल्म Nail polish है। अर्जुन रामपाल, मानव कौल, मधु और रजित कपूर जैसे सितारे इस फिल्म में देखे जा सकते हैं। आईएमडीबी ने इसे 7.3 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी है।
दोस्तों, जुर्म दिमाग करता है, इल्जाम तो केवल इंसानों पर लगाया जाता है। इन्हीं लाइनों पर यह फिल्म बेस्ड है। फिल्म की कहानी लखनऊ में क्रिकेट प्रशिक्षण अकादमी चला रहे वीर सिंह से शुरू होती है, जिनके ऊपर दो बच्चों के साथ दुष्कर्म कर उन्हें मार डालने के बाद लाशों को जला देने के संगीन आरोप हैं। वीर सिंह का केस जय सिंह यानी कि अर्जुन रामपाल लड़ते हैं, जिन्हें बहुत बड़े नामी वकील के तौर पर फिल्म में पेश किया गया है और सरकारी वकील के रूप में आनंद तिवारी को दिखाया गया है। अब क्या सचमुच वीर सिंह ही आरोपी हैं या कोई और, यह जानने के लिए आप यह फिल्म देख सकते हो। नंबर एक की फिल्म का नाम Chorri है। मेरे भाई, यह एक हॉरर थ्रिलर फिल्म है, पर इसका क्लाइमेक्स बहुत ही अच्छा है। शायद इसीलिए अब इसका सीक्वल बनाने की भी घोषणा हो चुकी है। Chorri फिल्म मराठी भाषा की फिल्म लपा छपी की रीमेक है। आईएमडीबी ने इसे सेवन आउट ऑफ टेन की रेटिंग दी है। नुसरत भरूचा, मीता वशिष्ठ, राजेश जैस और सौरभ गोयल इसके लीड रोल में हैं। फिल्म की स्टोरी आठ महीने की प्रेग्नेंट एक लड़की साक्षी की है, जो अपने पति सौरभ के साथ हैप्पी मैरिड लाइफ जी रही होती है कि तभी बिजनेस के लिए स्थानीय दबंग से लिया गया लोन ना चुका पाने के कारण कुछ आदमी साक्षी के पति के साथ घर में घुसकर मारपीट करते हैं। अब अपनी प्रेग्नेंट पत्नी की सुरक्षा के लिए हेमंत अपने ड्राइवर के गांव छिपने के लिए चला जाता है, पर वहां गांव में पहुंचने के बाद से ही साक्षी के साथ कुछ रहस्यमयी घटनाएं घटने लगती हैं। क्या है वह रहस्य? क्या साक्षी इस गांव में आकर सुरक्षित है या फिर किसी और नई मुसीबत में फंस गई है? इन सारे सवालों का जवाब देने का काम यह फिल्म करती है। दोस्तों, इन सभी फिल्मों का लिंक आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा। Telegram Channel का नाम Vikky Viren है। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा। आप वहां से इसे डाउनलोड करके इन सभी फिल्मों को फ्री में देख सकते हो। ओके my friends, आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।